कई बार लोग खुद को उदास और दूसरों से कटा हुआ महसूस करते हैं और अपने आपको अकेला महसूस करते हैं इसी ता आधार पर अकेली पन की ब्याख्या दी जा सकती है जब व्यत्ती खुद को दूसरों या उन लोगों से अलग थलग महसूस करता है जिनसे वहाँ ज साइं 2004 में नेशनन सैंपन सर्वे के आफिस के अनुसार इस ही सोध्ध में पाया गया था कि उस वक्त भारत में लगभा 50 लाख लोग अकेले पन के सिकार हैं और खुद को अकेला समझते हैं अकेले पन को हम अपने रिष्टों से समझ सकते हैं कई लोगों के फोन में हजारों कंटेक्ट होंगे फेस्बूक पर 500 से ज़्यादा दोस्त होंगे बाकी लोगों से भी बहुत मिलना जुम्ना होता है वही दूसरी तरफ कई लोगों के 2 से 4 ही दोस्त होंगे ऐसे में जरूरी नहीं है कि जिस वैक्ति के जादा दोस्त हैं वहां अकेले पन का सिकार नहीं हो सकता या जिसके कम दोस्त हैं वहां अकेले पन का सिकार जल्दी हो जाता है अकेले पन कई प्रकार का होता है और ऐसा जरूरी नहीं है कि आप तैंकर समय उस उदास महसूस कर सकते हैं मांसिक ब से दोस्य स्कूल में जाना घर सिप्ट करना यह किसी करीबी का दूर चले जाना किसी ऐसे जगह पर ना जा पाना जहां आप अक्सर जाया करते थे ऐसे लोगों को अकेलेपन महसूस होने लगता है यहां अकेलेपन परिष्थितियों में बदलाओं के कारण बनते हैं जब हाला बदलते हैं तो बैक्ति एक्दम से उन हालातों में ठल नहीं पाता पुरानी चीजों को याद करके अकेलेपन महसूस करने लगता है अला कि यहां अकेलापन समय के साथ खुद वाखुद चला जाता है यह बैक्ति अपनी जिन्दगी में आए बदलाओं को सिकार करने लगत है तो बहां अकेला महसूस करना बंद कर देता है इस बात में कोई सट नहीं है कि जिन्दगी में हमें जुड़े होने और उनसे अलग होने पर अकेला महसूस करते हैं और जब उनकी जिन्दगी में कुछ नया होता है या उनका विकास होता है जैसे उनका प्रमोशन हुआ य ऐसे में हमाना उनसे जुड़ाव कम होता जाता है तो बैक्ति अकेला महसूस करने लगता है इसका सबसे सब्सक्राइब हमारे बेस्ट फ्रेंड की साधी हो जाना जिसके बाद वह अपना समय हमें नहीं दे पाता और हम अकेला महसूस करने लगते हैं जब गती उन लोगों के बीच होता है जो हमारी पास्ट या निर्भर करते हैं कुछ ऐसे घटनाए होती है जिनके कार हम आकेने पर महसूस करने लगते हैं जैसे दोस्तों से दूर हो जाना, घर बदल लेना, दूसरे सहर चले जाना, नौकरी बदलना या रिटायर होने पर लोग अकेला महसूस करते हैं भासाएं समिस्या, संस्क्रीत ना मिले के कारण, सामाजी में जोर ना होने के कारण, सोसल मेडिया पर ज्यादा समय बिताने के कारण, किसी अपने के छोड़ जाने चले जाने के कारण, मांसिक या सारीरी कमजोरी की कारण भी होते है अकेले पन महसूस करना सिर्फ खुद को अलग थलग करना महसूस नहीं होता बलकि अलेके अकेले पन अपने कई साहत मांसिक सारीली समस्षाओं के साथ आता है जिसे सोचने में कमी होना, एक ही बात को बार बार सोचना, नकरात्मत बिचारों का आना कुछ खाने का मन न करना, डेपरेशन की भावना आना, बहुत ज्यादा सोपिंग करना बहुत ज्यादा सोचल मीडिया परेक्टि होना, बहुत ज्यादा टीवी देखना, कहीं भी मन न लगना, सरीर में कहीं तर्द होना दोस्तों मेल जोल बढ़ाएं अकेले पन किसी के दूर चले जाने या फिर रिष्टों में आई खटास के करण हो सकता है अगर आप भी ऐसा ही कुछ महसूस कर रहे हैं तो अपना मेल जोल बढ़ाएं या दोस्तों से मिले उनसे बाते करें नए सौग बनाएं दोस्तों जब भी आप अकेलापन महसूस करें तो नए सौग बनाएं जैसे फिल्म देखना गेम खेलना किताबे पढ़ना फिर कुछ भी जो आपको अच्छा लगता हो नए दोस्त बनाएं दुनिया में लोगों को कमी नहीं है आप नए दोस्त बना सकते हैं उनसे बातचीत कर सकते हैं नहीं तो आप अपने आफिस के गाड़ से आफिस के बॉय से या फिर सहलून वाले से दूत वाले से एक नार्मल बातचीत करें उन्हें हेलो कहें उनके काम करने के बाद उने थैंक्यू कहें आप देखें कि कुछ ही दिनों में आपके कई सारे दोस्त बन जाएंगे दयालो और जिग्यासू बनें दोस्तों अकेले पर से बटने के लिए बहुत सारी जरूरते हैं कि आप दूसरों से बात करते रहें समय और दयालो जिग्यासू रहें और उनकी बातों में भी रुची रखें ठेरैपिस्ट या मनोविग्यानी की मदद लें दोस्तों समय सब बहुत बढ़ जाए उससे पहले ही आफ ठेरैपिस्ट या मनोविग्यान से मदद ले सकते हैं और आजकल तो जरूरी नहीं है कि आप उनके पास जाएं या आप घर पर ही online भी सम्भव सकता है जैसे आप कई सारी बातें आफ सेयर कर सकते हैं मनोविग्यान के साथ अपनी online appointment बुक कर सकते हैं जिसके मनोविग्यान आपको खुद काल करेंगे और अपन मनों वैग्यानिक ठरैपी के दोरह आपके समयस्या का समाधान करेंगे दोस्तों मनों से एक समाजिक प्राणी है लेकिन इसके बहुत भी वह समाज में रहकर अकेला महसूस करता है तो ऐसे कोई समाज बात नहीं है हलाकि बहुत से लोग इस मांसिक समयस्या का सामना कर रहे है लेकिन सही गार्डिन्स इलाज नहीं मिल पानी के कारण यह समयस्या बढ़ती जाती है और बैक्ति डिप्रेशन का सिकार हो जाता है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है अगर आप करीबी अकेलेपन से जूज रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हम बहुत सारे आइसे वीडियो बना कर अपनी चैनल पर सेयर करते हैं जिससे कि आपके अकेलेपन को दूर किया जा सकता है दोस्तों हम चाहते हैं कि हमारे इस चैनल पर जब आये हैं तो इस लाइक करें जरूर हमारी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले हम बहुत ही मोटिवेशन लेकर आते रहते हैं